जोहार नमस्कार। खबरें जो रहती हैं चर्चा में, कुछ नवीनतम ताज़ा खास खबरों में से कुछ खबरों पर आइए नजर डालते हैं।
देखिए पाँच मिनट में पंद्रह खबरें। आज शाम थम जाएगा दूसरे चरण का चुनाव प्रचार। मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी के रवि कुमार ने कहा है कि सोमवार 18 नवंबर की शाम को दूसरे चरण का प्रचार अभियान थम जाएगा। 20 नवंबर को कुल 38 विधानसभा क्षेत्रों के 14,218 बूथों पर मतदान होगा। इनमें से 31 बूथों पर सुबह सात से शाम चार बजे तक ही मतदान होगा। उन्होंने कहा कि साइलेंस पीरियड शुरू होते ही जो लोग चुनाव प्रचार आदि कार्य से मतदान वाले क्षेत्र में गए हैं, उन्हें वहां से तत्काल निकलना होगा। ऐसा नहीं होने पर नियमानुसार कार्रवाई होगी। उन्होंने कहा कि निजी वाहन पर किसी तरह का बोर्ड, बैनर आदि लगाकर चलने पर कार्रवाई होगी। इसके लिए परिवहन विभाग को निर्देशित किया गया है कि वे चेकिंग करें और किसी भी वाहन पर बोर्ड, बैनर आदि मिलने पर मोटर व्हीकल नियमों के तहत यथोचित कार्रवाई सुनिश्चित करें। डबल इंजन की सरकार ने दोगुनी ताकत से Jharkhand को पीछे लाने का कार्य किया, बोली Kalpana Soren. Kalpana Soren ने कहा कि माता बहनों को जो हम सम्मान दे रहे हैं, उसको लेकर भाजपा के लोगों ने न्यायालय में पीआईएल दर्ज किया था, जिसे कोर्ट ने खारिज कर दिया। इससे उनके मुंह में जोरदार तमाचा लगा है। Kalpana Soren ने कहा कि भाजपा जब सत्ता में रही तो हजारों स्कूल बंद कर बच्चों को शिक्षा से वंचित कर दिया, 11 लाख राशन कार्ड रद्द कर लोगों को अन्न के अधिकार से वंचित कर दिया। यहाँ के विकास का पैसा केंद्र सरकार के जरिए भाजपा शासित राज्यों को भेजकर Jharkhand के लोगों के साथ अन्याय किया। केंद्र सरकार झारखंडियों को उनका हक नहीं देना चाहती। Congress पार्टी की नेत्री यशस्विनी सहाय ने सिल्ली विधानसभा से महागठबंधन प्रत्याशी अमित महतो के पक्ष में की चुनावी सभा। सिल्ली में यशस्विनी ने पदयात्रा कर अमित महतो के पक्ष में मतदान की अपील की। उन्होंने महागठबंधन के सभी प्रत्याशियों को भारी से भारी मतों से जीताने की अपील की। भाजपा प्रत्याशी के पक्ष में प्रचार करने पहुंची Bhojpuri actress Akshara Singh, road show में उमड़ पड़ा हुजूम। jharkhand vidhan sabha chunav के दूसरे और अंतिम चरण के लिए प्रचार का दौर अब अपने चरम पर पहुंच चुका है। इसी कड़ी में भोजपुरी फिल्म इंडस्ट्री की सुपरस्टार अक्षरा सिंह ने भाजपा प्रत्याशी देवेंद्र कुंवर के समर्थन में देवघर के सारवा प्रखंड में जोरदार प्रचार किया। अक्षरा के रोड शो में हजारों की संख्या में लोग उमड़े, जिनमें उनके फैंस और भाजपा समर्थक शामिल थे। देवेंद्र कुंवर का मुकाबला Congress के पूर्व मंत्री बादल पत्रलेख से है। भाजपा की नजर राज्य के खनिज संपदा पर है, गरीब किसानों के लिए आज तक कुछ नहीं किया, बोले Hemant Soren. रविवार को जामताड़ा विधानसभा से महागठबंधन के प्रत्याशी डॉक्टर इरफान अंसारी के पक्ष में चुनाव प्रचार करने मुख्यमंत्री Hemant Soren जामताड़ा पहुंचे। भारतीय जनता पार्टी पर निशाना साधते हुए मुख्यमंत्री Hemant Soren ने कहा कि इन लोगों ने एक भी काम आदिवासियों, किसानों, गरीबों के लिए नहीं किया है। राज्य की आधी आबादी के कल्याण के लिए उन्होंने क्या किया? कुछ नहीं।
ये लोग देने वाले लोग नहीं, लेने वाले लोग हैं। इनका कार्य लोगों को एक दूसरे से लड़ाने का है। हम लोग जाति धर्म से ऊपर उठकर कार्य करते हैं। सभी वर्ग को महागठबंधन सरकार की योजना का लाभ मिल रहा है। बरहरवा हाई स्कूल मैदान में इंडिया गठबंधन की स्टार प्रचारक कल्पना मुर्मू सोरेन ने Congress प्रत्याशी निसात आलम के पक्ष में रविवार को जनसभा की। कल्पना ने सभा को संबोधित करते हुए कहा कि आपका बिजली बिल Hemant Soren सरकार ने माफ करवाया है। महंगाई के दौर में आपके दुखों को कम करने की काम Hemant Soren सरकार ने आपकी दुखों में डटकर के खड़े रहने वाले महागठबंधन की अगुवाई कर रहे आपके दादा हेमंत, आपका बेटा Hemant Soren कर रहा है। हमारे Jharkhand की मैया आपको मैया सम्मान योजना पहुंच गया है ना। पचपन लाख महिला को पचपन लाख मैया को खटाखट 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 चार किस्त जा चुका है। लातेहार में पुलिस ने एक बड़ी सफलता प्राप्त करते हुए नवोदित आपराधिक संगठन राहुल सिंह गिरोह के चार अपराधियों को हथियार के साथ गिरफ्तार कर लिया है। इन अपराधियों के द्वारा लातेहार और आसपास के इलाकों में आतंक मचाया जा रहा था। गिरफ्तार अपराधियों में पीयूष उरांव, बादल लोहरा, दीपक लोहरा और दिनेश कुमार शामिल हैं, जो सभी चंदवा थाना क्षेत्र के निवासी हैं। Ranchi जिला प्रशासन और नगर निगम की ओर से रविवार को हरमू पंच मंदिर स्थित हरमू बाजार रोड में अतिक्रमण हटाओ अभियान चलाया गया। अभियान में निगम की इन्फोर्समेंट टीम के साथ साथ सुरक्षा के लिए पुलिस बल भी तैनात था। अभियान में तीन ट्रैक्टर, तीन हल्ला गाड़ी और दो जेसीबी का इस्तेमाल किया गया। अतिक्रमण हटाने के दौरान सड़क के दोनों ओर से करीब 25 से अधिक बांस बल्ली, एल्बेस्ट की दुकानों को हटाया गया। इनमें मांस, मछली, बैग सब्जी, कपड़ा, पूजन सामग्री, ठेला, गुमटी आदि की दुकानें शामिल थीं। आदिवासी श्रद्धालुओं से भरी बस पलटी, महिला की मौत, दो दर्जन सवार जख्मी। रामगढ़ जिले के गोलामुरी मार्ग पर स्थित बरलंगा थाना क्षेत्र के हारूबेरा रमहारू गांव के पास एक भीषण बस दुर्घटना में एक महिला की मौत हो गई, जबकि 24 से अधिक लोग घायल हो गए। घायलों में से पांच की हालत गंभीर बताई जा रही है। ये हादसा उस समय हुआ जब बस आदिवासी श्रद्धालुओं को लेकर रजरप्पा से पूर्वी सिंहभूम लौट रही थी। राजधानी Ranchi के पड़ोसी जिले खूंटी के बिचना गांव में एसबीआई बैंक के एटीएम को चोरी करने की कोशिश के दौरान चोरों की करतूत खुद उनके लिए महंगी साबित हुई। एटीएम में रखे 12 लाख रुपए जलकर राख हो गए और चोरों को खाली हाथ भागना पड़ा। ये घटना मुरहू थाना क्षेत्र के बिचना गांव के पास हुई। केंद्रीय मंत्री और भाजपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा ने आज 17 नवंबर को गोमिया में आयोजित एक चुनावी सभा को संबोधित किया, जिसमें उन्होंने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की कई महत्वपूर्ण योजनाओं का जिक्र करते हुए Jharkhand के लिए उनकी प्रतिबद्धता को रेखांकित किया। नड्डा ने कहा कि पीएम मोदी ने राज्य के विकास के लिए कई योजनाओं की शुरुआत की है, जिनका उद्देश्य Jharkhand वासियों को बेहतर जीवन सुविधाएं प्रदान करना है। आज Jharkhand में जनसभा करने आएंगे चिराग पासवान। पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष बीरेंद्र प्रधान संघ, NDA के प्रत्याशी झरिया से रागिनी सिंह, बेरमो से रविंद्र पांडे, धनबाद से राज सिन्हा एवं जामताड़ा से सीता सोरेन के पक्ष में करेंगे मतदान की अपील।